सब दपला सारे भाईयान मोई स्वरवागी राम राम इसी वीडियो बनाने के पिछे के रीजन है भाई और रीजन है एक सवाल लोग भाई पूछते रहें के जाट जो है अपने इमोट साइकले पिछा गाटी पिछे जाट को लिखवाँ है कि अपने जाट लिखवाँ है किस बात का गमंड है जो नू दिखावाँ जाट लिखवाँ है रीजन गे भाई लिखवाण का तो उनके इस सवाल का जवाब देनी थी भाई कुछ लाईं से लिखिया है तो क्या उनके लिए कि पूर्वज हमारे सिंद से आए कुछ पले न था जब उतर भारत चले आए नीचे ती दर्तियों रूपर आसमान कोई साथ ता दो बस वो था बगवाण उन्होंने दर्ति को खोद डाला सोना उगाया लोगों को खिति करना बीच बोना सिकाया जिन्होंने भारत को कर्शी परदान देश बनाया वो पहले बना जमिदार फिर जाट कहलाया गरव उन पूरवजों पे जिन्होंने महनती जाट बनाया इसलिए गाटी पिछे जाट लिखाया जाटोंने तैमूर जैसे लिटोरिया को देश से बगाया मारदा सूर्ज मल्य मुगल शासन में सिका जमाया यूही ना अंग्रेजोंने बगत सिंको फासी पे लटकाया जाटोंने देश के आजादी में बड़ा हिस्टा निवाया जब पड़ी जुरूर देश को तो जाटोंने अपना सीना अडाया बोर्डर पर जाकर अपना लहू बहाया हमारी ताकत को देख सेना ने रेजिमेंट जाट बनाया इसलिए गाटी पिछे जाट लिखाया न पैसा न प्रोप्रेटे न रूतबे पे गमंड है हमें तो बस एक जाट शब्द पे गमंड है क्योंकि देश ही नईवी देश में भी जाट बारत का नाम चमकाये हमारे बाई बैन देखो लंपिक में कितने मैटल ले आए जो कर सका न कोई वो काम करके दिखाया आठ दोनी सोडा होते जाटोंने सोडा दोनी आठ बनाया हिसलिए गार्टपीचे जाट लिखाया तो बाई अगर यूर लगा कि थोड़ा ठेक लिखाया थीक लिखनी कोशिस करिये या और लाएक करके और अगर ठेक ना भी लागवपसंद न आ हूँ तो फेर भी लाइक शेर कर दीयो यार तम तो भाई योगने आचा भाई राम राम